जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस सेट अपना तेरहवा है, बारह प्रैक्टिस सेट हो चुके हैं, तो भाई वीडियो भी आप देखना ना भूलें। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हैं, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर क्या है देखिए, खालिक बारी किस प्रकार की रचना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर है, यानी कि फारसी फारसी हिंदी शब्द कोश आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किस समीक्षक ने विद्यापति की पदावलियों को जीव और परमात्मा के संबंध का रूपक माना है? तो किसने माना है, किस वह, वह कौन समीक्षक हैं, ये आपके लिए बताना है। चार विकल्प हैं, शिव प्रसाद सिंह या आनंद कुमार स्वामी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, राम वृक्ष बेनीपुरी। तो दो का सही आंसर विकल्प नंबर बी आनंद कुमार स्वामी आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, सिंधी भाषा का विकास अपभ्रंश की किस बोली से माना गया है? तो सिंधी भाषा का विकास बताना अपभ्रंश की किस बोली से माना गया है, पैशाची, ब्राचड़, मागधी, शौरसेनी। तो क्वेश्चन नंबर तीन का बी राइट आंसर है, ब्राचड़ आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस शब्द में उपसर्ग नहीं है? देखिए उपसर्ग नहीं है तो किस में नहीं है ये आपके लिए बताना है, तो किस में नहीं है, तो आपका क्वेश्चन नंबर चार का जो सही आंसर है वह है अपराध। अपराध आपका यहाँ पर विकल्प नंबर जो बी दिया गया है वह आपका यहाँ पर सही आंसर है, अपराध राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सब रस के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर आपके लिए बताना है क्वेश्चन नंबर पाँच का सही आंसर क्या होगा। सब रस के रचनाकार बताना है, आपके यहाँ पर चार विकल्प भी दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है और आपका सही आंसर है मुल्ली बजही, विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, क्या पूछा गया है, बेकसी का मजार उपन्यास किसका है? तो बेकसी का मजार ये उपन्यास है और किसका है, प्रताप नारायण श्रीवास्तव, अमृतलाल नागर, चतुरसेन शास्त्री, विष्णु प्रभाकर। तो छह का सही आंसर आपका यहाँ पर जो है वह है विकल्प नंबर एक, यानी कि प्रताप नारायण श्रीवास्तव आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक हैं, तो प्रथम संपादक हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी, बाबू श्याम सुंदर दास, ठाकुर शिव प्रसाद सिंह, प्रताप नारायण मिश्र। क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर बताना है और सात का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, बाबू श्याम सुंदर दास आपका यहाँ पर सही आंसर है।
अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, काव्य हेतुओं में व्युत्पत्ति का सही अर्थ है। तो क्या है यहाँ पर इसका सही अर्थ बताना है, शब्द ज्ञान, परिश्रम या प्रगाढ़ पांडित्य या लोक ज्ञान। ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर बताना है। तो आठ का सही आंसर है शब्द ज्ञान आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। काव्य गुणों के प्रतिष्ठापक आचार्य कौन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो काव्य गुणों के प्रतिष्ठापक आचार्य दंडी, वामन, कुंतक, रुद्रट, ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है और नौ का सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि बामन आपका यहाँ पर सही आंसर है। बामन जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, वैदिग्धा भंगी भणिति किसका सूत्र है? तो ये सूत्र बताना है, ये सूत्र किसका है, तो बताइए ये सूत्र किसका है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस और दस का सही आंसर है बामन, कुंतक, भामह, अप्पय दीक्षित। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर विकल्प नंबर बी यानी कि कुंतक आपका यहाँ पर सही आंसर है। कुंतक जिन्होंने बताया है उनका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह यहाँ पर पूछा गया है, हठ योग का प्रभाव किस कवि पर पड़ा? हठ योग का प्रभाव किस कवि पर पड़ा? क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, चार विकल्प है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, स्वयंभू या घाघ भंडारी, भंडरी, भंडरी या गोरखनाथ या पुष्पदंत। हठ योग का प्रभाव किस कवि पर पड़ा? तो आपका सही आंसर है गोरखनाथ, विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर बारह, इनमें से संकलन त्रय में किसकी गणना नहीं होती है? तो किसकी गणना नहीं होती है? प्रभाव संकलन, समय संकलन, स्थान संकलन या कार्य संकलन। क्वेश्चन नंबर बारह है, चार विकल्प दिए गए हैं और आपका सही आंसर है विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है, यानी कि प्रभाव संकलन। प्रभाव संकलन की गणना नहीं होती है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी जाति की अवधारणा के पुरस्कर्ता कौन है? ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर तेरह है और तेरह का जो सही आंसर है अज्ञेय, भागीरथ मिश्र, नगेंद्र, रामविलास शर्मा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, राइट आंसर विकल्प नंबर डी रामविलास शर्मा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तुलसीदास की किस रचना में संत महंतों के लक्षण वर्णित हैं, वर्णित हैं, ये आपके लिए बताना है। पार्वती मंगल, जानकी मंगल, वैराग्य संदीपनी या रामज्ञा प्रश्न। तो क्वेश्चन नंबर चौदह है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है चौदह का वैराग्य संदीपनी आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। जयवर्धन सॉरी जय वर्धमान नाटक के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर बताइए। यहाँ पर पंद्रह का सही आंसर क्या होगा? उदय शंकर भट्ट, रामकुमार वर्मा, सेठ गोविंद दास या उपेंद्र नाथ अश्क। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं।
और आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि राम कुमार वर्मा आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा है, क्या है मुकुल नामक कविता संग्रह किसका है? मुकुल नामक कविता संग्रह है तो नरेंद्र शर्मा, माखनलाल चतुर्वेदी, गया प्रसाद या सुभद्रा कुमारी चौहान। क्वेश्चन नंबर 16 है और 16 का जो सही आंसर है आपका वह यहाँ पर है आपका सही आंसर 16 का क्या होगा राइट आंसर? सुभद्रा कुमारी चौहान, विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर डी जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है, बिल्कुल सही राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 यहाँ पर पूछा गया है, चक्र कल्प के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर आपकी ऐसे ऐसे क्वेश्चन है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और कठिन क्वेश्चन है ये आपके। तो क्वेश्चन नंबर 17 का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर 1 यानी कि यशपाल आपका सही आंसर यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन है, चेखब एक इंटरव्यू किसकी रचना है, ये, ये आपके लिए बताना है, ये रचना किसकी है। तो क्वेश्चन नंबर 18 है अपना, 18 का सही आंसर है यहाँ पर क्या है राइट आंसर? चेखब एक इंटरव्यू किसकी रचना है? तो 18 का सही आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि राजेंद्र यादव आपका सही आंसर है। राजेंद्र यादव आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। आल्हा किस ऋतु में गाया जाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 19। आल्हा जो है, आल्हा किस ऋतु में गाया जाता है? बसंत, वर्षा, ग्रीष्म, हेम-, हेमंत, यहाँ पर हेमंत लिखा है, तो बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 19 है, 19 का सही आंसर है आपका वर्षा, वर्षा ऋतु आपका सही आंसर है, वर्षा ऋतु में गाया जाता है आल्हा, वर्षा ऋतु राइट आंसर है, बिल्कुल सही। नाट्य वृत्तियां, वृत्तियां कितने प्रकार की हैं ये आपके लिए बताना है, 5, 4, 7, 9, ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर 20 का सही आंसर बताना है, नाट्य वृत्तियां कितने प्रकार की हैं, तो आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 20 का विकल्प नंबर बी यानी कि 4 प्रकार की हैं। कितने प्रकार की हैं? 4 प्रकार आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, रस निष्पत्ति के संदर्भ में अनुमितिवाद की स्थापना किसने की? तो अनुमितिवाद की स्थापना जो की है वह किसने की है? भट्ट लोल्लट ने, भट्ट नायक ने, अभिनव गुप्त ने या संकुक। तो ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है, 21 का सही आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि संकुक आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, रणमल्ल छंद का जो काव्य है यह किसने रचा है? रणमल्ल छंद काव्य किसने रचा है? इसके रचयिता हैं जगनिक या श्रीधर, नरपति नाल्य, भट्ट केदार। तो क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर आपका जो यहाँ पर है वह है आपका क्या है राइट आंसर? तो विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, श्रीधर आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर 23 आपसे यहाँ पर पूछा गया है, जयदेव से प्रभावित विद्यापति की कौन सी रचना है? जयदेव से प्रभावित विद्यापति की कौन सी रचना है? पदावली है या कीर्ति पताका है, कीर्तिलता है या कोई नहीं? तो क्वेश्चन नंबर 23 है, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है 23 का वह है आपका विकल्प नंबर एक, यानी कि पदावली आपका यहाँ पर सही आंसर है। पदावली आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भरत के अनुसार नाट्य मंच कितने प्रकार की है? क्वेश्चन नंबर चौबीस का सही आंसर बताना है। चौबीस का सही आंसर आपका जो यहाँ पर होगा वह क्या होगा? भरत के अनुसार नाट्य मंच कितने प्रकार की हैं? तीन, चार, पाँच, छः। तो चौबीस का सही आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी कि तीन प्रकार के हैं। एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, ज्ञानश्री शाखा का कवि कौन नहीं है? नहीं है पूछा है आपसे, तो कौन नहीं है ये आपके लिए बताना है। तो ज्ञानश्री शाखा का कवि कौन नहीं है? मलूकदास, कबीरदास, कुंभनदास, सुंदरदास। तो क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर है विकल्प नंबर सी, यानी कि कुंभनदास आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भ्रमर गीत प्रसंग की कथा का वर्णन भागवत के किस अध्याय से लिया गया है? तो भागवत के किस अध्याय से लिया गया है ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर 26 का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 26 है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, दसम स्कंद आपका यहाँ पर सही आंसर है। भ्रमर गीत प्रसंग की कथा का वर्णन भागवत के जो दसम स्कंद अध्याय से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, रसखान की गुरु का नाम बताना है। तो रसखान जो थे, रसखान इनके गुरु कौन थे ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो इनके गुरु कौन थे बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आपका सही आंसर होगा यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? तो आपका 27 का विकल्प नंबर सी यानी कि विट्ठलनाथ आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, शब्दार्थ सहित काव्यम किस कवि का काव्य लक्षण है? तो दंडी, भामह, वामन, रुद्रट। क्वेश्चन नंबर 28 है, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और 28 का सही आंसर है आपका क्या है राइट आंसर? 28 का विकल्प नंबर बी यानी कि भामह आपका सही आंसर है। शब्दार्थ सहित काव्यम भामह। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, अमीय हलाहल मद भरे सेत श्याम रत्नार, यह दोहा किस पुस्तक में वर्णित है, ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर है अपना उनतीस और उनतीस का सही आंसर है अमी हला, अमी हलाहल मद भरी, हलाहल होगा यहाँ पर मद भरी सेत श्याम रत्नार, तो यह दोहा किस पुस्तक में वर्णित है? उनतीस का सही आंसर विकल्प नंबर एक अंग दर्पण, अंग दर्पण आपका सही आंसर है। घनानंद किस वैष्णव संप्रदाय की थी? घनानंद बताना है, घनानंद जो थे किस वैष्णव संप्रदाय के थे ये बताना है। निम्बार्क संप्रदाय, सखी, राधा वल्लभ, माधव। तो क्वेश्चन नंबर तीस का सही आंसर है निम्बार्क संप्रदाय आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है अपना यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इकतीस पूछा गया है, अपनी कहानी का आरंभ ही उन्होंने इस ढंग से किया जैसे लखनऊ के भांड घोड़ा कुदाते हुए महफिल में आते हैं, यह कथन शुक्ल ने किसके लिए कहा है? तो ये कथन कहा है शुक्ल जी ने किसके लिए कहा है ये आपके लिए बताना है। तो इकतीस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर एक लल्लू जी लाल, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कृष्णायन किस विधा की रचना है? नाटक, उपन्यास, महाकाव्य, खंडकाव्य, चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, बत्तीस का सही आंसर है क्या है ये आपके लिए बताना है। बत्तीस का सही आंसर विकल्प नंबर सी महाकाव्य आपका सही आंसर है, कृष्णायन महाकाव्य। भारतेंदु का पार भारतेंदु का परवर्ती गद्यकार है, तो कौन है ये आपके लिए बताना। क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या होगा सही आंसर? राजा लक्ष्मण सिंह, प्रताप नारायण मिश्र, सिद्धाराम फुल्लूरी, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, तैंतीस का सही आंसर बी प्रताप नारायण मिश्र आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन है, कालिदास की मेघदूत का अनुवाद कौन नहीं है? देखिए नहीं है अनुवादक कौन नहीं है ये आपके लिए बताना है। तो कालिदास के मेघदूत का अनुवादक कौन नहीं है? तो चौंतीस का सही आंसर है मोहन राकेश, विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। कौन सा नाटक श्रीनिवास दास का नहीं है? देखिए यहाँ पर भी आपसे नहीं पूछा है, तो कौन सा वह नाटक है जो श्रीनिवास दास का नहीं है? तो पैंतीस का सही आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि महाप्रताप महाराणा प्रताप आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भाग्यवती किस प्रकार का उपन्यास है? ऐतिहासिक, मनोविश्लेषणात्मक, सामाजिक या तिलिस्म अय्यारी। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, छत्तीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी यानी कि सामाजिक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, सामाजिक राइट आंसर है। साधारणीकरण और व्यक्ति वैचित्रवाद किसका निबंध है? शुक्ल, नंद दुलारी वाजपेयी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामविलास शर्मा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? तो सैंतीस का सही आंसर है शुक्ल। शुक्ल आपका यहाँ पर राइट आंसर है, शुक्ल के निबंध है। रंग दर्शन के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर अड़तीस का सही आंसर यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस का सही आंसर क्या होगा? रंग दर्शन के लेखक सीताराम चतुर्वेदी, बलवंत गार्गी, नेमीचंद्र जैन, सुरेश अवस्थी। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, अड़तीस का सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि नेमीचंद्र जैन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदी जाति की अवधारणा के प्रवर्तक हैं। हिंदी जाति की अवधारणा के प्रवर्तक कौन है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो बताइए क्या होगा right answer? Ramchandra Shukla, Ramvilas Sharma, Nagendra, Mahavir Prasad Dwivedi. Question number उनतालीस है और उनतालीस का सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि रामविलास शर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है। कौन गांधी गांधीवादी साहित्यकार नहीं है? गांधीवादी साहित्यकार नहीं है उपेंद्रनाथ अश्क, प्रेमचंद, विष्णु प्रभाकर या जैनेन्द्र। तो क्वेश्चन नंबर चालीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या है चालीस का राइट आंसर? विकल्प नंबर एक यानी कि उपेंद्र नाथ अश्क आपका यहाँ पर सही आंसर है। कुंतक ने वक्रोक्ति के कितने प्रधान भेद माने हैं? कुंतक ने क्वेश्चन नंबर इकतालीस का सही आंसर बताना है। सात, चार, दो, छः, तो ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस का सही आंसर है डी यानी कि छः, छः आपका सही आंसर है। कुंतक ने वक्रोक्ति के कितने प्रधान भेद माने हैं? छः। अगला क्वेश्चन है, प्रतीकवादी आंदोलन का उदय कहाँ हुआ? तो जर्मनी, स्वीडन, इंग्लैंड या फ्रांस। तो आपका बयालीस का सही आंसर होगा विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बयालीस का डी राइट आंसर होगा यानी कि आपका फ्रांस राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भैंसा गाड़ी किसकी रचना है? माखनलाल चतुर्वेदी, भगवती चरण वर्मा, सुभद्रा कुमारी चौहान, महादेवी वर्मा। तो क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, तैंतालीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर क्या है तैतालीस का? बी भगवती चरण वर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है इंदु पत्रिका संपादक कौन है? इंदु पत्रिका के संपादक कौन है? अंबिका प्रसाद गुप्त, गणेश शंकर विद्यार्थी या मदन मोहन मालवीय, देवकी नंदन खत्री। चवालीसवा क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है आपसे और विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, यानी कि अंबिका प्रसाद गुप्त आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? सूरजमुखी अंधेरे के किस उपन्यास, किसका उपन्यास है? ये उपन्यास है और किसका है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। किसका है ये उपन्यास? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह बताना है। तो आपका राइट आंसर है पैंतालीस का विकल्प नंबर बी कृष्णा सोबती। कृष्णा सोबती आपका सही आंसर है, कृष्णा सोबती। अगला क्वेश्चन क्या है? छिन्न मस्ता उपन्यास लिखा है तो किसने? प्रभा खेतान, मृदुला गर्ग या ममता कालिया या अलका सरावगी। क्वेश्चन नंबर है छियालीस, छियालीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक प्रभा खेतान आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है आलोचना दर से किसका आलोचना ग्रंथ है? रामकुमार वर्मा, रमा शंकर शुक्ल रसाल, गुलाब राय, श्याम सुंदर दास। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का सही आंसर बताना है। तो सैंतालीस का सही आंसर आपका यहाँ पर जो है वह बताना है। तो आपका राइट आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि रामकुमार वर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है सेलमा किस उपन्यास का पात्र है? सेलमा बताना है, ये जो सेलमा है, सेलमा ये किस उपन्यास के पात्र हैं? अपनी अपनी अजनबी, पर्दे की रानी, मुझे चांद चाहिए, नदी के दीप। तो क्वेश्चन नंबर 48 का अपनी अपनी अजनबी आपका सही आंसर है, इसके पात्र हैं। अगला क्वेश्चन है पुरूरवा किस काव्य का पात्र है ये बताइए। पुरूरवा किस काव्य का पात्र है? उर्वशी, प्रिय प्रवास, अग्निलेख या कुरुक्षेत्र। क्वेश्चन नंबर उनचास का सही आंसर है उर्वशी, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। निर्व्यक्तिकता का सिद्धांत किसने दिया है? क्वेश्चन नंबर 50 का सही आंसर बताना है। तो 50 का जो सही आंसर है आपका यहाँ पर वह है विकल्प नंबर एक यानी कि इलियट आपका यहाँ पर राइट आंसर है। इलियट जिन्होंने बताया है विकल्प नंबर एक उनका सही आंसर है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कवर हुए। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में आपके लिए बताना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। इसी प्रकार के बहुत सारे प्रैक्टिस टेस्ट हम लाएंगे आपके लिए, तो आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और बेल आइकन दबाएं, दबाएं ताकि आप, उसकी जो जानकारी नोटिफिकेशन है वह आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।